महाराष्ट्र, मध्यप्रदेश, राजस्थान में सोयाबीन की बुवाई लगभग 70 से 80 परसेंट तक हो चुकी है. बुवाई के साथ अब मंडियों में सोयाबीन की आवग बढ़ गई है. मंडियों में आवग बढ़ने का असर सोयाबीन के भाव पर दिखाई दे रहा है. सोयाबीन के भाव में लगातार गिरावट का दौर चला आ रहा है. पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष सोयाबीन के भाव में लगभग 1000 रुपए प्रती क्विंटल से अधिक की गिरावट आ चुकी है. जून माह की तुलना में जुलाई माह के प्रथम सप्ता में सोयाबीन के भाव में से 200 की गिरावट हुई है. मंदी में सोयाबीन के भाव 4,500 रुपए प्रती क्विंटल से नीचे आ गए है सोयाबीन का कारोबार करने वाले विशेशग्य बताते हैं कि सोयाबीन के भाव में आगे चलकर और मंदी आने की संभावना है सोयाबीन के भाव में मंदी की संभावना को देखते हुए सोयाबीन का स्टॉक करने वाले व्यापारी एवं किसान दोनों घाटा खाकर अपना माल बेचने में लगे हुए है बाजार विशेशग्यों के मुताबिक आने वाले कुछ महीनों के दोरान सोयाबीन के भाव 4,000 रुपए प्रती क्विंटल के आसपास रहने की संभावना है फिलहाल सोयाबीन के भाव में आने वाले दिनों में भी तेजी के संकेत नहीं है सोयाबीन के भाव में लगातार हो रही गिरावट के बाद अब बाजार में घबराहट का माहौल बन चुका है किसान एवं व्यापारी कम दाम में अपना माल बेच रहे हैं Bureau Report Market Times TV